हेलो गाइस, मैं हूं Ariyan. गाइस, आज के इस वीडियो में हम आपको Bank Of Baroda के Savings Account के इंटरेस्ट रेट के बारे में कंप्लीट जानकारी देंगे। तो अगर आपके इस बैंक का अगर Savings Account मौजूद है या फिर अगर आप Bank Of Baroda में अगर Savings Account ओपन करना चाहते हैं, तब आपके Savings Account के ऊपर कितना इंटरेस्ट रेट आपको दिया जाएगा, कितना दिन अंतर आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा, और साथ ही साथ एक एग्जाम्पल के तौर पर भी बताएंगे कि अगर आप आपके Savings Account में अगर पचास हज़ार बैलेंस मेंटेन करते हैं तब उसके ऊपर कितना इंटरेस्ट आपको दिया जाएगा। ये सभी बातें आपको डिटेल्स में बताएंगे। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हैं तो काइंडली चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक जरूर देखें। तो गाइस, पहले ही आपको जानकारी रखना है कि Bank Of Baroda में different types of savings account मौजूद है, यानी बहुत तरह के Savings Account मौजूद है। लेकिन आपकी जानकारी के लिए बता दूं, आपका Savings Account किसी भी तरह का रहे, हर तरह के Savings Account के ऊपर आपको सेम तरह से इंटरेस्ट दिया जाएगा और आपका Savings Account का बैलेंस डेली बेसिस पे कैलकुलेट किया जाएगा। यानी डे एंड होने तक आपके Savings Account में जितना भी बैलेंस रहेगा उसके ऊपर डिपेंड करके आपके अकाउंट का बैलेंस कैलकुलेट किया जाएगा और आपके Savings Account के ऊपर जितना इंटरेस्ट बनेगा वो क्वार्टरली बेसिस पे, यानी तीन महीना अंतर अंतर फरवरी, मई, अगस्त और नवंबर महीने में आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। तो चलिए अब जान लेते हैं कि अगर आप Bank Of Baroda में अगर Savings Account ओपन करते हैं या फिर अगर आपका Savings Account ऑलरेडी मौजूद है, तब न्यू इंटरेस्ट रेट के अनुसार आपके Savings Account के ऊपर कितना इंटरेस्ट आपको दिया जाएगा। तो जैसे कि आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं कि अगर आपके अकाउंट का बैलेंस अगर पचास करोड़ से कम रहता है, वो कुछ भी अमाउंट हो सकता है, जैसे कि एक हज़ार, दो हज़ार, एक लाख, दो लाख, दस लाख, वो कुछ भी अमाउंट हो सकता है। उस अमाउंट के ऊपर two point seven five percent के हिसाब से आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। और अगर आपका Savings Account का बैलेंस अगर पचास करोड़ से भी ज़्यादा मेंटेन होता है, जैसे कि अगर पचास करोड़ या फिर पचास करोड़ से ज़्यादा और दो सौ करोड़ के कम के बीच में अगर बैलेंस मेंटेन होता है, तब उसके ऊपर थ्री परसेंट के हिसाब से आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। और इसके अलावा भी कई सारे स्लैब रेट दिया गया है, जैसे कि आप देख सकते हैं। तो आपको मेनली यहाँ पे जानकारी रखना है कि इस बैंक का जो basic savings account interest rate है वो है टू पॉइंट सेवन फाइव परसेंट। तो चलिए आप एक एग्जांपल के तौर पे जान लेते हैं कि अगर आप Bank Of Baroda के Savings Account में अगर पचास हज़ार बैलेंस मेंटेन करते हैं तब उसके ऊपर कितना इंटरेस्ट आपको दिया जाएगा। तो अगर आप आपके Savings Account में अगर पचास हज़ार बैलेंस मेंटेन करते हैं तब उसके ऊपर two point seven five percent के हिसाब से तीन महीना बाद तीन सौ चौवालीस रुपये आपको इंटरेस्ट दिया जाएगा। यानी तीन महीना बाद आपका टोटल बैलेंस बनेगा पचास हज़ार तीन सौ चौवालीस रुपया का। ठीक इसी तरह से इंटरेस्ट मिलने पर एक साल बाद आपका टोटल कंपाउंड बैलेंस बनेगा इक्यावन हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया का। यानी पचास हज़ार बैलेंस मेंटेन करने पर एक साल बाद आपका टोटल फायदा होता है एक हज़ार तीन सौ नब्बे रुपया का। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा। अगर फिर भी कोई डाउट रहे तो कमेंट करके जरूर बताएं, मैं आपका कमेंट का रिप्लाई जरूर करूंगा। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें और इस तरह के वीडियो देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.